बेटा पिछली क्लास में हम लोगों ने कुछ ई एंड जेड नॉमेनक्लेचर देखे थे, सिन एंड एंटी देखे थे, उस पर कम से कम 20-25 सवाल करे थे नए नए टाइप के। मैंने आपको बताया था किसकी प्रायोरिटी कब ज़्यादा लेनी है, सिस और ट्रांस में किसकी प्रायोरिटी ज़्यादा लेनी है, ई और जेड में किसकी लेनी है, है ना, सिन और एंटी में क्या करना है, सब चीज़ हमने डिस्कस करी थी। आज हम लोग देखते हैं काउंटिंग ऑफ आइसोमर। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे हम लोगों ने स्ट्रक्चरल में किया था ना काउंटिंग ऑफ आइसोमर, ऐसे यहाँ पर हम लोग करेंगे counting of geometrical isomer, counting of geometrical isomer. ठीक है, तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन से मैं शुरू करूंगा। GEOMETRICAL ISOMERISM चेक करने हमने सीख लिया है ना, तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर कितने होंगे उससे पहले ये चेक करना GEOMETRICAL ISOMERISM भी होगी या नहीं, तभी तो बता पाओगे GEOMETRICAL ISOMERISM, ज्योमेट्रिकल आइसोमर है या नहीं, है ना। तो चलिए देखते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे सामने ए बी है ना, और यहाँ पर बी, या फिर ऐसे कर लो जैसे किसी ने आपको दिया, कंपाउंड ले लेते हैं हम लोग, सी डबल बॉन्ड सी है ना, सी एच सी एच थ्री, और यहाँ पर भी सी एच सी एच थ्री है ना। तो अब यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी है, क्या कि या तो ये C H three C H three दोनों सेम साइड आ जाए, या फिर ये C H three C H three दोनों ऑपोजिट साइड चले जाए। यही तो दो पॉसिबिलिटी है, इसके अलावा तो कोई पॉसिबिलिटी है नहीं। बोलो भाई, है ना। तो या तो ये सेम साइड हो जाए, सेम साइड हो गए तो सिस हो गया, ऑपोजिट साइड हो गए तो ट्रांस हो गया, है ना। तो दो पॉसिबिलिटी है, सिस होगा या ट्रांस होगा, सही है। अच्छा दूसरा देखिए, तो दो ज्योमेट्रिकल आइसोमर हो गए, सिस और ट्रांस। अगला देखिए, ध्यान से समझिएगा जरा, C H three C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H two single bond C H three. अब बड़े ध्यान से देखना, यहाँ पर दो पाई बॉन्ड है, एक ये और एक पाई बॉन्ड है ये, है ना। अच्छा अगर आप दोनों को ध्यान से देखो तो दोनों ही जी आई शो कर सकते हैं, क्योंकि दोनों से कार्बन से जो ग्रुप लगे हैं वो अलग अलग है, ठीक है। तो इसका मतलब जी आई ये भी शो करेगा और ये भी शो करेगा। अब ये सब हम सीख चुके हैं, तो अब क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, ध्यान से देखना। अच्छा इसकी नंबरिंग अगर मैं करूं तो नंबरिंग किधर से होगी, लेफ्ट से, one two three four five six और सेवन, है ना। तो मैं बोल सकता हूं ये वाली एल्कीन है टू थ्री और ये वाली एल्कीन है फोर फाइव, है ना, ठीक है। तो टू थ्री एल्कीन है एक हमारे पास और एक फोर फाइव एल्कीन है, है ना, ठीक है। अच्छा ऐसा हो सकता है कि ये सिस हो और ये भी सिस हो, है ना, या ई और जेड बोल लो, ये ई हो ये जेड हो, है ना, ऐसा भी बोल सकते हैं, सिस और सिस भी बोल सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि ये सिस हो ये ट्रांस हो, ऐसा हो सकता है ये ट्रांस हो ये सिस हो, और ऐसा भी हो सकता है दोनों ट्रांस हो। तो कितनी पॉसिबिलिटी बनी, चार पॉसिबिलिटी बनी। तो जब एक एल्कीन आई तो दो पॉसिबिलिटी, दो एल्कीन आई तो चार पॉसिबिलिटी। आगे बढ़े। अच्छा इसका भी मैं एक और केस बताऊंगा आपको, पहले हम आगे बढ़ते हैं और एक और केस देखते हैं छोटा सा। देखिए C H three C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H two C H three. मान लो मेरे पास ये केस है, मैंने आपसे अगेन इसमें पूछा कितनी जी आई होंगे, आप कहेंगे देखो सर एक ये है, एक ये है और एक ये है, तीनों ही जी आई शो कर सकती हैं। मैंने कहा बिल्कुल। नंबरिंग किधर से होगी, लेफ्ट से one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। अब बड़े ध्यान से देखना, ध्यान से समझिए, मैं ऐसा बोल सकता हूं कि तीनों हो सकते हैं सिस, है ना, या फिर दो हो सकते हैं सिस, एक हो सकता है ट्रांस। अच्छा ये वाला ट्रांस हो सकता है और ये वाला भी ट्रांस हो सकता है, ऐसा करके चार केस बन गए। अब चार बना लो, तीनों हो सकते हैं ट्रांस, फिर बोलो एक सिस हो सकता है तो एक सिस में एक बार ये वाला सिस कर दो, एक बार ये वाला सिस कर दो, सिस्टमेटिकली चलना है बिल्कुल, और एक बार ये वाला सिस कर दो। तो कितने केस बने टोटल? टोटल केस बने आपके आठ। तो जब एक एल्कीन थी तो आंसर आया था टू पे पावर वन यानी कि टू, जब दो एल्कीन थी तो आंसर आया टू पे पावर टू यानी कि फोर, जब तीन होंगे तो टू पे पावर थ्री यानी कि एट, तो जब चार होंगे तो अब बोलने की जरूरत है क्या कितने आएंगे, सिक्सटीन, पांच होंगे तो कितने की जरूरत होगी, थर्टी टू। तो अब ऐसा होगा। तो आप सीख गए, सबसे पहला फॉर्मूला क्या है, टू पे पावर एन GEOMETRICAL आइसोमर, ठीक है। पर ये फॉर्मूले फेल हो जाते हैं, इसलिए मैं आपको फॉर्मूलों पे डिपेंड नहीं करा रहा हूं। अब देखिए फेल कहां पर होंगे, ध्यान से समझिएगा। मैं इसी का एक दूसरा केस लेता हूं। Let suppose मैंने आपको दिया इस तरीके से C H three C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H three, ठीक है। अब लोग इसके भी फॉर्मूले बना देते हैं ना कि सिमेट्रिकल हो तो कैसा सिस्टम होगा, इनसिमेट्रिकल हो तो टू पे पावर एन माइनस वन करके ऐसे कुछ फॉर्मूले होते हैं। मैं आपको कुछ नहीं सिखा रहा, आप बस सीखिए जो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। वो फॉर्मूले फेल होंगे एग्जाम में, पक्की बात है। जो जो एग्जाम में क्वेश्चन आया उन सब में वो फॉर्मूले फेल हो चुके हैं, ठीक है ना। तो वो फॉर्मूले किताबी क्वेश्चन करने के लिए तो बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है उनमें वो फॉर्मूले नहीं लगते। क्यों? क्योंकि वो फॉर्मूले किसी भी ऑफिशियल किताब में नहीं दिए हैं, तो प्रोफेसर्स को वो फॉर्मूले नहीं आते हैं जो पेपर बनाते हैं, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, पर बच्चा ये वाली बात नहीं समझ पाता, वो बहक जाता है। चलिए अब इसमें कैसे करेंगे, देखिए अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर भी दो एल्कीन है जिसके अबाउट जीआई शो हो सकती है, ये वाली बात सही है, ठीक है। तो आपके दिमाग में तुरंत चार केस बन रहे होंगे, लेकिन इसमें एक ध्यान से देखिए बात, तो आपको दिखेगा कि चाहे लेफ्ट से नंबरिंग करो one two three four five six या राइट से नंबरिंग करो one two three four five six, alkene same है, नाम सेम है, है ना। अच्छा, तो अगर मैं बोलूं दोनों सिस दोनों ट्रांस, एक सिस दूसरा ट्रांस, दूसरा सिस पहला ट्रांस, मान लो मैंने ये बोल दिया, तो अब बड़े ध्यान से देखना, सिस सिस ये ऐसा एक यूनिक आइसोमर है, ट्रांस ट्रांस एक यूनिक आइसोमर है। लेकिन सिस ट्रांस इधर से देखो, अगर मैं लेफ्ट से जा रहा हूं तो जो सिस ट्रांस मिल रहा है, राइट से आ रहा हूं तो सिस ट्रांस मिल रहा है, है ना। और एल्कीन तो सेम ही है, एल्कीन तो सेम ही है। तो जब आपने ये बोला कि मैंने इसको बोला सिस और इसको बोला ट्रांस, और फिर आप एक और आइसोमर बना रहे हो जिसमें आप बोल रहे हो इसको बोला सिस और इसको बोला ट्रांस, तो ये तो वही वाली बात हो गई ना, आपने इसको पलट के लिख दिया कि भाई एक आगे और एक पीछे, है ना। लेकिन अगर मैं उसी आइसोमर के पीछे चला जाऊं तो जो पीछे था वो मेरे लिए आगे हो गया और जो आगे था वो मेरे लिए पीछे हो गया, जो मैंने आपको पिछली क्लास में चीजें समझाई थी रिंग के अंदर, है ना। तो सेम यहां पर हो गया, जो ट्रांस और सिस आप इधर से बोल रहे हो, अगर मैं मॉलिक्यूल को इधर से देखने लगूं तो वही ट्रांस और सिस मुझे यहां मिल जाएगा। तो यानी कि ये दोनों आइसोमर क्या है, सेम। तो इसका मतलब इसमें से एक मैं क्या कर दूंगा, कैंसिल, मैंने दो बार गिन लिया, तो आंसर क्या होगा, तीन। आंसर क्या हो जाएगा, तीन। ऐसे यहां पर आइए, देखिए ध्यान से, बड़े ध्यान से समझिएगा। मैंने लिखा C H three C H double bond C H single bond C H double bond C H single bond C H double bond C H और फिर सी एच थ्री। अब यहां पर देखो क्या क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है। आप बोलोगे तीनों हो सकते हैं सर सिस, फिर दो सिस एक ट्रांस, लिख लो इस तरीके से, फिर तीनों हो सकते हैं ट्रांस, है ना, फिर दो ट्रांस एक सिस, इस तरीके से। अब बड़े ध्यान से देखना, क्या आपको कोई आइसोमर सेम दिखा? ध्यान से देखिए, आपको दिखेंगे। देखिए सिस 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 ये यूनिक आइसोमर है, सिस सिस ट्रांस यूनिक, और यहां पर देखो फिर से मिल गया आपको सिस सिस ट्रांस अगर आप पीछे से गए तो, तो यानी कि इसको आप काउंट मत करिए, सिस ट्रांस सिस यूनिक है, है ना, ठीक है। इधर आइए T T T, C T T और सी टी टी, देखिए दो बार मिल गया तो इसको काउंट मत करिए। जब राइट लेफ्ट से जा रहे हैं तो भी सी टी टी, राइट से आ रहे हैं तो भी सी टी टी, तो इसको काउंट मत करिए। और ये देखिए यूनिक आइसोमर है टी सी टी, ठीक है। तो कितने बने, छह, इसमें कितने बने, छह। सही है, सिंपल है, क्लियर है। चलिए अगला देखिए, चलिए इसमें बताइए कितने आइसोमर हो गए। तो देखिए ये एल्कीन यूनिक है, नंबरिंग आपको इधर से ही करनी पड़ेगी, वन टू थ्री और फोर और फाइव। क्यों? क्योंकि यहां पर OH लगा हुआ है, फंक्शन ग्रुप है, सही है ना, ठीक है। तो अगर नंबरिंग यहां से करनी पड़ेगी तो इसका मतलब दो एल्कीन है, तो दो एल्कीन का मतलब हो गया टू पे power two that is four, two पे power two that is four. एक और केस देखें, चलिए एक और देखते हैं।
चलिए इसमें बताइए कितने होंगे, वीडियो को पॉज कर दीजिए, जल्दी से बताइए कितने होंगे आइसोमर। तो आपने तुरंत देखा सर एक ये एल्कीन और एक ये एल्कीन, और नंबरिंग शुरू होगी किधर से, राइट से। नंबरिंग किधर से शुरू होगी, राइट से, क्योंकि राइट में पहले नंबर पे एल्कीन मिल जाएगी और लेफ्ट से चलोगे तो पहला नंबर इसको मिलेगा और दूसरा इसको मिलेगा, तो दूसरे नंबर पे एल्कीन मिलेगी। तो नंबरिंग किधर से शुरू करोगे, राइट से। तो आइसोमर कितने होंगे, कितने लोगों का आंसर आया टू पे पावर टू बराबर चार, वो सब है अचार। अरे क्यों सर, बेटा ये तो जी आई शो ही नहीं करेगी क्योंकि यहाँ पर दोनों एच तो क्या हो गए सेम, एक ही कार्बन पर। तो इस एल्कीन को तो हटा दो, जी आई केवल ये शो करेगी, तो आंसर हो गया टू, सिस और ट्रांस, या तो वो सिस होगी या फिर वो ट्रांस होगी। ठीक है, तो बहुत ध्यान से आपको चीजों को देखना पड़ेगा, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कहाँ जी आई हो रही है, कहाँ जी आई नहीं हो रही है। ठीक है, तो ये तो हो गए ओपन कंपाउंड की बात है। एक बार रिंग में चलें। अच्छा, ओपन कंपाउंड में थोड़े से और मॉलिक्यूल दिखाता हूं मैं आपको, ध्यान से देखिए। लेट सपोज आपके पास है ये, इसमें बताइए कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर होंगे। चलिए इसमें बताना है आपको कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर पॉसिबल हैं, बस ज्योमेट्रिकल आइसोमर बताइए। सोचिए, वीडियो को पॉज करिए और अपना आंसर खोजने की कोशिश करिए कि क्या आंसर होना चाहिए। चलिए आशा करते हैं आप लोगों ने आंसर निकाल लिया होगा। देखते हैं भाई कितना होगा फिर। देखें आपको साफ-साफ दिख रहा है कि यहाँ पर तो दो ग्रुप सेम है, तो ये वाली एल्किन जी आई शो नहीं करेगी, ये वाली शो करेगी और ये वाली शो करेगी। इतना सही है, ठीक है। तो अब ध्यान से देखो क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, बड़े ध्यान से देखना। अब ये तो शो ही नहीं कर रही, तो यही दोनों कर रहे हैं। तो मान लो ये हो गई सिस बोल लो या ट्रांस बोल लो या ई बोल लो जेड बोल लो, तो एक हो गई सिस, दूसरी हो गई सिस, बोलो भाई, ठीक है। एक हो गई सिस, दूसरी हो गई ट्रांस, एक हो गई ट्रांस, दूसरी हो गई सिस, है ना, और दोनों हो गए ट्रांस, ठीक है। लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट बात ध्यान से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, ध्यान से समझिएगा। अगर आप इस एल्कीन की नंबरिंग करते, अगर आप इस एल्कीन की नंबरिंग करते, इसका नाम करते, तो देखो आपको क्या मिलता, आपको मिलता कि आप तीनों पाई बॉन्ड एक बार में कवर नहीं कर पा रहे हो, तीनों पाई बॉन्ड एक बार में कवर नहीं कर पा रहे हो। तो फिर आप क्या करते, आप नंबरिंग ऐसे करते, मैक्सिमम पाई बॉन्ड कवर करने की कोशिश करते और मैक्सिमम कार्बन की चेन ले लेते आप, ये लेते हैं आप नंबरिंग, ठीक है। अब चाहे इसको ऐसे लो, चाहे इसको इधर से ले लो, one two three four five six और सेवन, बोलो भाई। और नाम क्या हो जाता है, double bond directly main chain से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पर आप बोलते हैं फोर पर है मिथिलिडीन, फोर पर क्या है, मिथाइलिडीन, है ना, और टू पर और फाइव पर, टू पर और फाइव पर है ईन और सात की चेन है, तो hepta two comma four two comma five diene, ये आप नाम लिखते हैं इसका, ठीक है। अच्छा, अब इस नाम को देखकर आपको एक बात पता लग रही है, चाहे आप नंबरिंग इधर से करो चाहे आप नंबरिंग इधर से करो, नाम सेम ही आएगा। देख लीजिए, इसका मतलब alkene number this and alkene number this are same, इनमें कोई अंतर नहीं है। और अगर इनमें कोई अंतर नहीं है तो सिस ट्रांस लेफ्ट से सिस ट्रांस राइट से बात एक ही है, तो एक आइसोमर को हटाना पड़ेगा, आइसोमर हो जाएँगे तीन, आइसोमर हो जाएँगे तीन। वेरी इंपॉर्टेंट केस था। एक और करें, चलिए एक और करते हैं, ध्यान से देखिए आपकी बात, फिर से देखिए, ध्यान से देखिए, इसमें आपको बताना है, चलिए भाई आपको बताना है कितने आइसोमर पॉसिबल हैं, कितने आइसोमर पॉसिबल हैं। तो अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये भी शो करेगा, ये भी शो करेगा और ये भी शो करेगा। बोलो भाई, ठीक है। तो चलिए अब ध्यान से देखना और समझना। देखो अब मैं इस वाले पाई बॉन्ड को यहां लिख रहा हूं ये, ठीक है। अब बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि ये दोनों पाई बॉन्ड सिस और सिस हो, बोलो सही है, ठीक। तो अगर ऐसा हो गया कि ये दोनों ही सिस हैं तो इसके इधर तो एच और सी एच थ्री कुछ भी जुड़ा हो, लेकिन इधर भी सिस जुड़ा इधर भी सिस जुड़ा है, तो दिस वाल this pi bond will not show G I, तो एक आइसोमर हमारा ये हो गया। अच्छा, एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ये दोनों ट्रांस हो, है ना, तो भी ये वाला pi bond will not show G I, तो यहाँ पर भी एक आइसोमर हो गया, ठीक है। लेकिन बिल्कुल ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है ना कि ये सिस हो और ये ट्रांस हो, तो ये वाला जो पाई बॉन्ड है will show जी आई। तो एक बार इसमें ऐसा हो सकता है कि ये जैसे एच और सी एच थ्री है, तो एक बार एच आपने लगाया सिस के पास, एक बार आप एच लगा देते ट्रांस के पास, ठीक है ना। मैंने आपको पिछली क्लास में याद करी, मैंने वेरी इंपॉर्टेंट केस करके एक ये वाली एल्कीन करवाई थी, C H three C H double bond C H C, हम लोगों ने एक ये वाला क्वेश्चन किया था और मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज यही थी कि बीच वाली एल्कीन एक कंडीशन में शो कर रही थी जीआई और दूसरी कंडीशन में शो नहीं कर रही थी। और वो कंडीशन क्या थी कि जब ऊपर और नीचे जो ग्रुप हैं उनका अगर सिस और ट्रांस चेंज हो जाए, यानी कि अगर एक सिस हो एक ट्रांस हो तो ये जीआई शो करेगी, है ना। अगर दोनों सिस या दोनों ट्रांस हैं तो जीआई शो नहीं करेगी। तो यहाँ पर वही केस आ गया, इसमें इसने जीआई शो नहीं करा, इसमें इसने जीआई शो नहीं करा, लेकिन यहाँ पर शो होगा, यहाँ पर शो होगा, तो इसलिए कितने आइसोमर बने यहाँ पर? चार। यहाँ पर कितने आइसोमर बने? चार आइसोमर बने। तो क्या यहाँ पर कोई फॉर्मूला काम आ रहा है आपका? कोई फॉर्मूला काम नहीं आ रहा बेटा, है ना। तो आपको बना बना कर ही देखने पड़ेंगे, तभी आपको मजा आएगा। चलिए एक और करें, एक और केस देखिए भाई, यहां पर देखिए आपको साफ साफ दिख रहा है कि यहां पर चार एल्कीन है। बोलो भाई, ये वाली चीज आपको दिख रही है कि यहां पर चार एल्कीन है, ठीक है। तो अब कितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है और कैसे पॉसिबिलिटी हो सकती है, हमें ये सब देखना होगा, है ना। कितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है और कैसी पॉसिबिलिटी हो सकती है, हमें ये सब देखना होगा। ध्यान से देखिए, आप अगर इस कार्बन को देखेंगे तो ये sp3 है। sp3 carbon तो कभी भी जीआई शो करता नहीं है, तो जीआई यहाँ होगी, यहाँ होगी, यहाँ होगी और यहाँ होगी। अच्छा, sp3 carbon होता कैसे है, ध्यान से देखिए, एक बॉन्ड ऐसे, दो बॉन्ड प्लेन में होते हैं, एक अबव द प्लेन होता है, एक बिलो द प्लेन होता है। ये हम बात कर चुके हैं, ठीक है ना, ठीक। अच्छा, तो मैं क्या बोल सकता हूं कि सर एक एल्कीन ई होगी और बाकी सब जेड होंगी, या एक एल्कीन सिस होगी बाकी सब ट्रांस होंगी, सिस ट्रांस लिख लो, जो मन है आपका, जैसे लिखना है ना, आपकी मर्जी है। तो एक एल्कीन सिस और बाकी सब ट्रांस, पहला केस ये हो सकता है, बोलो भाई, ठीक है। फिर आप बोल सकते हो सर, अब ये मत बोलना सर एक बार ये सिस करिए, एक बार ये सिस करो, एक बार ये सिस करो, एक बार ये सिस करो। बेटा ये कार्बन है, सिमेट्रिकल है, है ना। आप चाहे इसको पहला नंबर दे दो, चाहे इसको दे दो, चाहे इसको दे दो, चाहे इसको दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि सारा क्या है, सेम है मामला, है ना। टेट्राहेड्रल एक सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है ना, उसको चाहे कैसे भी घुमाओ बात एक ही होती है, ठीक है। तो एक सिस हो गया। अच्छा दूसरा आप क्या बोल सकते थे सर, दो सिस कर दूं और दो ट्रांस कर दूं, है ना। अब ऐसा भी मत सोचना सर देखो अभी बगल बगल वाले ट्रांस हैं, अब की बार मैं ये दोनों ट्रांस कर सकता हूँ, एक छोड़ के एक। बेटा ये तुम्हें दिख रहा है कि ये एक छोड़कर एक है, ये सब एक दूसरे के बगल में है, सबकी दूरी सेम है बेटा, ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। बिल्कुल ऐसा समझो ये ट्राइपॉड है, ट्राइपॉड, ट्राइपॉड, ट्राइपॉड में कौन किसके पास होता है? कोई किसी के पास नहीं होता, तीनों में दूरी बराबर होती है, तीनों में दूरी बराबर होती है, और ऊपर वाले बॉन्ड की तीनों से दूरी बराबर होती है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, हाईली सिमेट्रिकल। तो एक बार एक सिस, फिर दो सिस, फिर तीन सिस और फिर चारों सिस। बोलो भाई, एक सिस, फिर दो सिस, फिर तीन सिस, फिर चारों सिस। तो क्या हो गया, कितने आइसोमर बने? बोलो भाई, जल्दी बोलो, तुरंत बोलो, चार आइसोमर। कितने आइसोमर बने? चार आइसोमर। एक सिस, दोनों सिस, तीनों सिस और चारों सिस। कितने आइसोमर बनेंगे? चार आइसोमर। ठीक है जी, चलिए अगला देखते हैं। चलिए इसमें बताइए, इसमें बताइए कितने आइसोमर बनेंगे। इसमें आपको बताना है कितने आइसोमर बनेंगे। तो देखिए अगेन ये क्या हो गया sp3, ये क्या हो गया sp3, जिससे क्या लगा हुआ है एक H। अब बाकी तीन एल्कीन लगी हैं, तो आप बोल सकते हो एक बार पॉसिबिलिटी है तीनों क्या हो जाए सिस, फिर एक बार पॉसिबिलिटी है कि दो सिस और एक ट्रांस। बोलो भाई, एक बार पॉसिबिलिटी है कि दो ट्रांस और एक बार पॉसिबिलिटी है कि सारी ट्रांस। तो कितनी पॉसिबिलिटी बनी? चार। ऊपर वाले केस में कुछ गड़बड़ हुई क्या? एक बार देखें क्या फिर से, ऊपर वाले केस को मैं फिर से बता रहा हूँ, है ना, ऊपर वाले में भी क्योंकि चार ही बने ना, एक बार देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी थी ना, एक बार पॉसिबिलिटी है कि चारों क्या हो जाए सिस, एक बार पॉसिबिलिटी है कि एक सिस मतलब तीन सिस एक ट्रांस, है ना, एक बार पॉसिबिलिटी है दो ट्रांस दो सिस, फिर एक बार पॉसिबिलिटी है तीनों ट्रांस, बोलो भाई, और फिर एक बार पॉसिबिलिटी है चारों ट्रांस। पांच बने भाई, सॉरी भाई ऊपर वाले को ठीक कर लीजिए, ऊपर वाले में पांच बनेंगे, इस वाले मॉलिक्यूल में पांच बनेंगे, पांच, इसमें पांच और इसमें चार, ठीक है ना, प्लीज करेक्ट कर लीजिएगा, इसमें चार बनेंगे और इसमें पांच, ठीक है ना, ठीक। तो ये चार आंसर गलत है इसका, इसका पांच होगा आंसर।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक बात हो गई। एक अंतिम प्रश्न, और इसको अब आप सोचिए इसमें कितने बनेंगे, या अंतिम क्या, तीन चार कर लेते हैं। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, इसमें लोग अटक जाते हैं, ठीक है ना, तो आपको ये बढ़िया तरीके से आना चाहिए। अब आप वीडियो को पॉज करिए और सोचिए, है ना, कि कितने आइसोमर बनेंगे। चलिए इसमें आपको बताना है कितने आइसोमर बनेंगे। तो पहले तो हमने ये देखा, एक ये जीआई कर रहा है, एक ये जीआई कर रहा है और एक ये जीआई कर रहा है। इतना तो समझ में आया, ठीक है। तो अभी ये वाला केस हमने किया था, अगर आपका सही नहीं आया तो इसका मतलब गड़बड़ है। देखो भाई, ये बिल्कुल पॉसिबिलिटी हो सकती है कि इस एल्कीन के अबाउट ये दोनों सिस हो, है ना, तो ये एल्कीन शो नहीं करेगी, इस वाले एल्कीन की बात कर रहा हूं मैं, है ना। और अगर दोनों ट्रांस हुए तो भी ये एल्कीन जीआई शो नहीं करेगी, लेकिन अगर एक सिस हुआ और दूसरा ट्रांस हुआ तो ये वाली एल्कीन जीआई शो करेगी, है ना। तो एक तरफ लोन पेयर, एक तरफ एच, एक बार लोन पेयर सिस की तरफ थे, एक बार लोन पेयर ट्रांस की तरफ हो जाएंगे। बोलो भाई, बोलो, तो कितना बना, चार। अभी ये सेम केस किया था हम लोगों ने, सेम एग्जाम्पल था हमारा दिस वन, तो इसका भी चार था और इसका भी चार है, ठीक है, बस मैंने एन लगा दिया। एक और केस करते हैं, चलिए, हम्म, इसमें बताइएगा। चलिए बोलो भाई, इसका आंसर बताइए। तो देखो जीआई ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है, ये भी कर सकता है और ये भी कर सकता है, और बीच वाला कब कर सकता है, इसकी कंडीशन पिछली क्लास में डिस्कस हो चुकी है, ठीक है। तो अब हम सबको लेंगे। देखिए बिल्कुल एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि सारे के सारे क्या हो जाएं, सिस। एक पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, सारे के सारे क्या हो जाएं, सिस, ठीक है। तो यहां पर ये जीआई शो नहीं करेगा। अब एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एक हो जाए ट्रांस, बाकी तीन क्या हो जाए, सिस। तो अगेन ये this will not show GI, क्यों? क्योंकि इधर तो अलग है लेकिन इधर क्या है, सेम, इधर क्या है, सेम, ठीक है। ठीक भाई, इतनी बात समझ में आई, ध्यान से समझते रहे। तीसरा केस देखिए, तीसरा केस, तीसरा केस ये हो सकता है कि दो ट्रांस हो जाए। अब दो ट्रांस होने की दो पॉसिबिलिटी, एक बार तो सेम एल्कीन पर दो ट्रांस और एक बार डिफरेंट कार्बन पर दो ट्रांस। और जैसे ही ऐसा हुआ तो देखिए इसने तो जीआई शो नहीं किया, लेकिन अब की बार ये वाला पाई बॉन्ड जीआई शो कर देगा। एक बार ट्रांस ट्रांस आमने सामने और एक बार ट्रांस ट्रांस ऑपोजिट, तो यहां पर ये दो बन गए, ठीक है। तो हमारे दो ट्रांस हो गए अब, है ना। अब तीन ट्रांस कर लो, तो तीन ट्रांस में यही होगा, और फिर अब की बार चारों ट्रांस कर लो, तो यहाँ पर भी ये जी आई शो नहीं करेगी। ठीक है, तो कितने बने गिनिए भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल आइसोमर कितने हुए सात। तो इसके कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर पॉसिबल हैं, सात ज्योमेट्रिकल आइसोमर पॉसिबल। सही है, सिंपल था। चलिए एक और करें, कर लेते हैं सर। अब वीडियो को पॉज करिएगा, खुद से ट्राई करिएगा। अरे सर ये क्या कर रहे हो, मतलब खुद कराते हो सिंपल सिंपल, हमको दे देते हो टफ टफ। हाँ बेटा तो ये भी तो मैं कराऊँगा, चिंता क्यों करनी है, ये भी मैं कराऊँगा। चलिए देखिए क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो वीडियो को पॉज करके सोचिए, फिर मैं आपको करवाता हूँ। तो आशा करते हैं आपने सोचा होगा। चलिए देखते हैं, एक सेकंड है ना, हम्म ठीक है। तो देखो इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है। पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है, अच्छा देखो ये दोनों कार्बन तो sp3 है ना, तो इनके अबाउट तो कोई जीआई होगी नहीं। जीआई तो इधर होगी, इधर होगी, इधर होगी, इधर होगी, इधर होगी और इधर होगी। सही है, तो पहले तो ये चेक कर लो जीआई कहाँ कहाँ होगी। ठीक है, अब पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, पॉसिबिलिटी ये हो सकती है भाई कि ये सारे के सारे क्या हो, सिस। ये सारे के सारे क्या हो, सिस। अगली पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, अगली पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एक ट्रांस हो बाकी सब सिस हो, एक ट्रांस हो बाकी सब सिस हो। अगली पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, अगली पॉसिबिलिटी हो सकती है दो ट्रांस हो, पर दो ट्रांस में क्या हो सकता है भाई, दो ट्रांस सेम कार्बन पर हो, और अगली हो सकती है कि दोनों ट्रांस अलग-अलग कार्बन पे हो। ये हो सकता है, बोलो भाई, है ना। फिर और क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है, और पॉसिबिलिटी हो सकती है भाई कि अब की बार तीन ट्रांस आ जाए, तो एक तो तरीका है कि तीनों ट्रांस सेम कार्बन पर हो, बोलो भाई, और फिर दो ट्रांस सेम कार्बन पर हो, और एक ट्रांस ऑपोजिट कार्बन पर हो, है ना। अब ऐसा मत करना कि दो ट्रांस अब की बार राइट में किया दो ट्रांस, आपकी बार लेफ्ट में कर दो, बेटा मॉलिक्यूल सिमेट्रिकल है ना, तो कोई उससे फर्क नहीं पड़ेगा। अगली पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, अब की बार आपने कितने बनाए थे, तीन ट्रांस, चार ट्रांस ले लीजिए, तो चार ट्रांस में भी पॉसिबिलिटी बनेगी। क्या पॉसिबिलिटी बनी, एक तो ये बना, और एक बन सकता है दो दो ट्रांस, एक बन सकता है दो दो trans, T T C, T T C, ठीक। अब बन सकते हैं पांचों ट्रांस, तो पांच ट्रांस बना लो, पांचों ट्रांस बनाइए, ये बन गए पांच ट्रांस, एक सिस, और अब की बार सारे के सारे ट्रांस, अब की बार सारे के सारे ट्रांस। तो कितने बने आइसोमर जरा गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। वाह भाई वाह, कितने आइसोमर हुए, दस आइसोमर हो गए। अगर ये आपका सही गया था तो इसका मतलब आप सीख चुके हैं, बधाई हो, ठीक है। तो ये तो हो गए ओपन चेन कंपाउंड। अब बात करते हैं रिंग में। अब आपको बताने रिंग में ज्योमेट्रिकल आइसोमर कितने होंगे। चलिए, तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन से मैं शुरुआत कर रहा हूं, इसमें बताना है आपको। तो इसमें देखिए, पहली पॉसिबिलिटी हो सकती है कि दोनों सेम साइड, और एक पॉसिबिलिटी हो सकती है एक अबव एक बिलो, दो बने, सही है। चलिए इसमें करिए, इसमें बताइए इसमें क्या क्या हो सकता है। तो इसमें आप कहोगे सर देखो पहली पॉसिबिलिटी हुई कि तीनों अबव, ठीक है। अब तीनों अबव हो गए, तीनों बिलो हो गए, बात एक ही है। तो दो अबव कर लो और एक बिलो कर लो, दो अबव कर लो और एक बिलो कर लो। अब देखो किसी के दिमाग में यह भी आ सकता था सर आपने इन दोनों को अबव किया और इसको बिलो किया, मेरा मन है सर इसको अबव करूं और इन दोनों को बिलो करूं। मैंने कहा बेटा ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है। कहता है क्यों? मैंने कहा बेटा इसलिए क्योंकि जब तुमने ऐसा किया तो जिसको आपने पीछे रखा है ना, तो दो आगे आ रहे थे, एक पीछे जा रहा था। अगर आप उसी मॉलिक्यूल के पीछे चले जाते तो आप कहते दो पीछे जा रहे हैं और एक आगे आ रहा है, है ना, कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, किसी के दिमाग में यह भी आ सकता था कि सर ये दोनों बिलो कर देता और ये अबव कर देता। मैंने कहा अब भी सेम ही बात है बेटा, दो मिथाइल पीछे आ रहे हैं, एक मिथाइल आगे आ रहा है। बोलो भाई तीनों बातें सेम है। हाँ, अगर ये ग्रुप अलग अलग हो जाते तो बात अलग हो जाती, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर अगर आप इसमें पूछोगे, इसमें किसी इंसान से पूछोगे तो कहेगा दो मेरी तरफ आ रहे हैं, एक मेरे से दूर जा रहा है, ठीक है ना।
यहाँ पर मैंने सेम आदमी को पीछे पहुँचा दिया, वो कह रहा है अरे सर मॉलिक्यूल सेम है, अभी भी दो मेरी तरफ आ रहे हैं, एक पीछे जा रहा है। इधर भी मैंने आदमी को पीछे पहुँचा दिया, वो कह रहा है अभी भी सर दो मेरी तरफ आ रहे हैं, एक पीछे जा रहा है, ठीक है ना, ठीक। तो ये तीनों क्या है, सेम, ठीक है। अच्छा हाँ, आप ऐसा कर सकते थे कि सर ये दोनों अबव और ये बिलो, ये दोनों अबव और ये बिलो। अब वो आदमी क्या कहता, ध्यान से देखना, अब वो आदमी क्या कहता, कहता देखो यहाँ इन तीनों को सेम मैंने इसलिए बोला क्योंकि साथ वाले कार्बन मेरी तरफ आ रहे थे और जो तीसरा कार्बन था वो मेरे से दूर जा रहा था। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, पहला और तीसरा मेरी तरफ आ रहे हैं और दूसरा मेरे से दूर जा रहा है। पहला और तीसरा मेरी तरफ आ रहे हैं और दूसरा मेरे से दूर जा रहा है, ठीक है। तो अब हमारे पास मैं फाइनल बना दे रहा हूं, कितने आइसोमर बने, एक बना ये, एक बना मेरे पास ये और एक बना मेरे पास ये। तो टोटल आइसोमर कितने हुए, तीन। क्लियर है? चलिए अगला करते हैं, इसमें बताइए। अब वीडियो को पॉज कर दीजिए, सोचिए आराम से। तो देखिए पहली पॉसिबिलिटी आप तीनों को कहां बना दो अब, तीनों को कहां बना दो अब, ठीक है। तो तीनों अबव और तीनों बिलो बात एक ही है, ठीक है। फिर दो अबव और एक बिलो, बस दो ही आइसोमर बनेंगे। अब आप इसमें कुछ भी कर लो, आपने कहा सर एक बिलो और सॉरी एक अबव और दो बिलो, तो बात सेम ही तो हो गई जैसा ये है। और यहाँ कोई आमने सामने वाला है नहीं, सब एडजेसेंट है, वन टू थ्री कहीं से भी कर सकते हो आप, नंबरिंग का मेन खेल है, ठीक है। लेकिन अब देखना यहीं पर देखो ट्विस्ट, देखो ट्विस्ट, एम बी ट्विस्ट, ध्यान से देखिए। हाँ यहाँ बताइए, यहाँ बोलिए, यहाँ पर क्या होगा। तो अब देखिए अब आप क्या कहेंगे, ध्यान से सुनिएगा। अब आप कहेंगे सर देखो पहले तो मैंने बोला तीनों क्या हैं अब अब तीनों मेरी तरफ आ रहे हैं। फिर मैंने कहा सर देखो आयोडीन मेरे से जा रहा है दूर और क्लोरीन और ब्रोमीन मेरी तरफ आ रहे हैं, तो इसका ऑपोजिट भी सेम ही होगा। मैं अगर पीछे पहुँच जाऊँ तो मुझे लगेगा आयोडीन मेरी तरफ आ रहा है और ब्रोमीन और क्लोरीन मेरे से दूर जा रहे हैं, सही है, ठीक है। तो एक बिलो चला गया, दो अब रहे, अब दो बिलो लेके जाओ। अब यहाँ पर देखो केस बनेगा कि सर आयोडीन और क्लोरीन मेरे से दूर चले गए और ब्रोमीन मेरी तरफ आ रहा है, है ना। और एक आइसोमर क्या बन सकता है कि आयोडीन और ब्रोमीन मेरे से दूर चले गए और Cl मेरी तरफ आ रहा है। अब ये दोनों अलग चीजें हैं, देख लीजिए। अगर तीनों ग्रुप सेम थे तो मैं बोल रहा था एक मेरी तरफ दो मेरे से दूर, पर यहाँ तीनों ग्रुप सेम नहीं है। अब मैं ये नहीं बोल सकता एक मेरी तरफ और दो मेरे से दूर, क्यों? क्योंकि जो मेरी तरफ आ रहा है वो अलग है, जो मेरे से दूर जा रहा है वो अलग है। बोलो भाई क्या कहते हो, सही है ना? तो कितने बने, चार आइसोमर।
कितने बने यहाँ पर? चार आइसोमर बने। ये इंपॉर्टेंट चीज थी, ठीक है। चलिए अगला केस, बहुत अच्छे अच्छे केस हैं, आप लोग कोशिश करिए करने की। चलिए वीडियो को पॉज करिए, इसको करने की कोशिश करिए, वीडियो को पॉज करिए, इसको करने की कोशिश करिए। आशा करते हैं आपने करा, आंसर आएगा सेम। जो ऊपर केस है वही सेम यहां पर केस है, same as it is question है, बस मैंने रिंग चेंज कर दी। आप बोलोगे आयोडीन, ब्रोमीन और क्लोरीन, फिर आप बोलोगे एक बार आयोडीन बिलो और ब्रोमीन और क्लोरीन अबव, फिर आप बोलोगे एक बार दो बिलो करने हैं तो आयोडीन को अबव कर दिया और ब्रोमीन और क्लोरीन को, अरे अरे एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड बेटा, देखो एक बार आई और सी एल साथ में रहे, एक बार आई और बी आर साथ में रहे, अरे एक बार बी आर और सी एल भी तो साथ में रह सकते थे, एक बार बी आर और सी एल भी तो साथ में रह सकते थे, ये भी तो बन सकता था। ध्यान से देखिए, आयोडीन और बी आर और सी एल, बोलो भाई तो क्या पांच होते? ध्यान से देखिए, नहीं, ये इसी का मिरर इमेज है, ये इसी का मिरर इमेज है। बी आर और सी एल को तो आप पहले ही साथ ले चुके हो, चाहे अबव में लो चाहे बिलो में लो। ऐसा लग रहा है किसी ने इस मॉलिक्यूल को उठा के पटक दिया, किसी ने इसी मॉलिक्यूल को उठा के पटक दिया। तो तुरंत मुझे ऐसे याद आया कि शायद मैं एक आइसोमर भूल गया, और मैंने बना के देखा, मुझे लग रहा था अब आंसर चेंज हो जाएगा, पांच हो जाएगा, पर आंसर हुआ चार ही, है ना, यानी कि मैं नहीं भूला। क्लियर है? चलिए इधर आइए। तो देखिए जो मैंने ये बनाया है ये दोनों क्या हैं, सेम है ये दोनों। ऐसा लग रहा है किसी ने इस मॉलिक्यूल को उठा के पटक दिया, तो बी आर और सी एल चले गए पीछे और आयोडीन आ गया आगे, बी आर और सी एल चले गए पीछे और आयोडीन आ गया आगे, ठीक है। तो ये दोनों क्या है, सेम, ठीक। तो एक ये हुआ है ना, और एक ये हो गया है ना, ठीक। और क्या क्या बन सकता है, बस सेम ऊपर वाले ही बना लो। अब की बार आपने बी आर और सी एल को एक साथ किया, अब आई और बी आर को एक साथ कर लो और सी एल को नीचे पहुंचा दो। अब की बार आई और सी एल को एक साथ कर लो और बी आर को नीचे पहुंचा दो। ये हो गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला केस देखते हैं।
चलिए वीडियो को पॉज करिए, आइसोमर बनाइए। तो एक बार तो पॉसिबिलिटी है कि आयोडीन, ब्रोमीन और क्लोरीन तीनों कहाँ हो, अबव द प्लेन। फिर एक को बिलो कर लो, तो आयोडीन को जैसे बिलो किया तो ब्रोमीन और क्लोरीन कहाँ आ गए, साथ में, ठीक है। एक बार आप ब्रोमीन को भी नीचे कर सकते थे तो आयोडीन और क्लोरीन आ जाते साथ में, और एक बार आप क्लोरीन को नीचे कर सकते थे तो आयोडीन और ब्रोमीन आ जाते साथ में। तो यहाँ पर भी कितने केस बनते, चार केस, देख लीजिए, है ना। लेकिन अगर मैं तीनों सेम कर देता तो कितने केस बने थे, जैसे भी हमने ये केस लिया था एक, तो यहाँ पर हमारे बने थे तीन आइसोमर, यहाँ पर हमारे बने थे तीन आइसोमर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें, थोड़ा सा लेवल बढ़ाएँ। चलिए इसमें बताना है आपको, तो वीडियो को पॉज कर दीजिए अब आप, है ना, और फिर सोचिए। तो एक पॉसिबिलिटी है चारों कहाँ हो अबव, फिर एक को बिलो कर लो, चलो ये बिलो हो गया, और तीन कहाँ हो गए अबव, ठीक है ना। अच्छा अब बिलो कौन सा हुआ, ध्यान से देखना, या तो नंबरिंग आप इधर से शुरू करोगे या नंबरिंग इधर से शुरू करोगे। तो आप कहोगे वन बिलो हुआ है, कौन सा बिलो हुआ है, वन बिलो हुआ है, ठीक है, और टू थ्री फोर अबव है, सही है। अगर आप इधर से शुरू करते हैं नंबरिंग, जैसे अगर आप ये बना देते, ये बना दो आप, तो अब भी तो आप यही बोलोगे क्या कि वन बिलो हुआ है और टू थ्री फोर अबव है, सेम ही तो केस है, ठीक है। लेकिन अगर मैं ऐसा कर दूँ, ध्यान से देखना, तो यहाँ क्या बोलोगे, यहाँ बोलोगे आप टू बिलो गया है और बाकी सब अबव है, टू बिलो गया है बाकी सब अबव है। तो ये केस क्या हो गया, ये केस हो गया डिफरेंट, ये केस हो गया डिफरेंट, ठीक है, ठीक भाई। तो ये एक बात हो गई। तो इसका अगर मतलब मैं उल्टा भी तो कर सकता था, जैसे अगर मैं कोई ये बना देता, ध्यान से देखना, तो अब भी तो बात सेम ही है, क्यों, अब नंबरिंग आप इधर से बोल दो कि टू बिलो है और बाकी सब है वो, तो सेम ही चीज है, ठीक है, ठीक। तो ये हमारे कितने हो गए, तीन बने। अब मैं करता हूं दो को बिलो, तो दो को बिलो में तीन कैटेगरी बन सकती है, ध्यान से देखना। पहले मैं कर दूं पहला दूसरा बिलो, बोलो भाई, फिर मैं कर दूं पहला तीसरा बिलो, और फिर मैं कर दूं पहला और चौथा बिलो।
तो तीन तो इधर कैटेगरी बनी और दो इधर कैटेगरी बनी, कैटेगरी में जरूर बांटें, और एक इधर बनी, सही है। अभी तक हमने दो बिलो करे थे, ठीक है। अगर हम तीन बिलो करते हैं और एक अबव करते हैं तो सेम यही वाला केस हो जाएगा, तीन अबव और एक बिलो वाला, तीन बिलो एक अबव या तीन अबव और एक बिलो, बात तो एक ही है, बोलो भाई। तो अब आइसोमर रिपीट होना शुरू हो जाएँगे। तो इसका मतलब अब कितने हो गए गिन लो जरा, तो दो और एक तीन और एक छह, छह हो गए। कितने आइसोमर हुए? छह, ठीक है। चलिए एक और करें। सोचो अगर मैं इसमें सारे ग्रुप भी डिफरेंट कर देता, अभी तो मैंने सेम करे हैं इसलिए आप वन और फोर को सेम बोल पा रहे हो, अलग अलग हो जाता है ना, तो वो भी करके देखिएगा आप लोग। चलिए इसको करते हैं हम लोग, इसके बनाने हैं। तो एक बार पॉसिबिलिटी है कि सारे अबव, नंबरिंग किधर से भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप पाँच अबव कर दो, एक बिलो कर दो, कोई सा भी बिलो कर दो, क्योंकि नंबरिंग यहाँ पर कहीं से भी शुरू कर सकते हो आप, वन टू थ्री, है ना, ठीक है। फिर आगे देखिए, एक बिलो किया, अब दो बिलो करो, तो दो बिलो में अब केस हो जाएँगे क्या कि एक बार वन टू बिलो करो, एक बार वन थ्री बिलो करो और एक बार वन फोर बिलो करो। अब वन फाइव मत बोल देना क्योंकि वो उल्टी साइड से वन थ्री हो जाएगा, जिसको आप वन फाइव बोलोगे वो उधर से वन थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर वन टू बिलो हो गए, बाकी सब अब हो गए, ठीक है भाई, इतना हो गया, तो दो बिलो हो गए। अब तीन बिलो कर सकते हो, तो तीन बिलो में देखिए क्या कैटेगरी बनेगी, तीनों बिलो एक साथ। फिर आप बोल सकते हो कि दो बिलो एक साथ और एक बिलो इधर। फिर आप बोल सकते हो कि एक भी बिलो एक साथ नहीं, ठीक है, तो बाकी अब हो गए। अब किसी के दिमाग में आएगा सर चार बिलो करो, तो बेटा चार बिलो दो अबव वो हम कर चुके हैं। चार बिलो दो अबव बिल्कुल सेम होंगे, चार अबव और दो बिलो वाले केस, है ना, तो उसमें कुछ नया नहीं आएगा। तो कितने आइसोमर हुए? आठ आइसोमर हो गए। कितने आइसोमर हुए? आठ आइसोमर हो गए। क्लियर है? चलिए अगला देखें, अगला केस देखते हैं।
चलिए इसमें बताइए कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो देखिए एक बार तो GEOMETRICAL ISOMERISM इधर होगी, बोलो भाई, और एक बार GEOMETRICAL ISOMERISM इधर भी होगी। तो मेरे पास दो जगह हैं, तो आंसर तो मैं पहले ही समझ गया, टू पे पावर टू चार, क्योंकि सिमेट्रिकल तो कुछ है नहीं। लेकिन अब मैं सोच के देखता हूँ कैसे होगी, तो ध्यान से देखना। तो इसके अबाउट क्या होगा कि ये दोनों एक साइड ही हो, अब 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 है ना, ठीक है। तो ध्यान से देखना, आ, दोनों अबव अबव हो और एल्कीन सिस हो, ये हो सकता है, है ना, और अबव बिलो हो और एल्कीन सिस हो, सही है। अबव अबव हो एल्कीन ट्रांस हो, और अबव बिलो हो एल्कीन ट्रांस हो, यही तो बनेगा, बोलो भाई। तो कितने बने, चार बन गए। ये मैंने आपको बना के दिखा दिया, ऐसे आपको सोचना है। दोनों above above cis, above below cis, है ना। अब ऐसा मत कहना सर बिलो अबव बात एक ही हो गई, है ना, फालतू बात नहीं है, बिलो अबव बात एक ही हो गई, है ना। तो above above trans, above below trans, ठीक है। तो ऐसा हो गया, ठीक है भाई। तो चार आइसोमर बन गए, तो टू पे पावर टू लगाया, तो एक और देखते हैं। चलिए ये बताइए, तुरंत वीडियो को पॉज करिए और बताइए। तो एक तो ये, एक ये, दो, एक ये, तीन और एक चार, तो टू पे पावर चार। अब मैं कर नहीं रहा हूँ क्योंकि लंबा पड़ेगा। टू पे पावर चार क्या हो गया, सिक्सटीन। कितने आइसोमर बनेंगे, सिक्सटीन आइसोमर। अगला करें, चलिए अगला करिए। चलिए इसमें आपको बताना है कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर पॉसिबल हो सकते हैं। तो अगर आप इस केस को ध्यान से देखो तो मैंने आपको कंपाउंड ये दिया है, ध्यान से देखना, यहाँ पर ए, यहाँ पर भी ए और यहाँ पर ए और बी। क्या आपको दिख रहा है? यहाँ पर ए और बी, कुछ इसी प्रकार का तो कंपाउंड है, है ना। तो अगर इस तरीके का कंपाउंड है तो इसमें आप कैसे जज करोगे? तो अब आपको बड़े ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि तीन जगह मिथाइल है और एक जगह इथाइल भी है। तो आपको बड़े प्यार से चीज़ों को हैंडल करना पड़ेगा और इसको आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करिए और बनाने की कोशिश करिए, फिर हम लोग देखते हैं कि कैसे आंसर आएगा इसका। चलिए देखिए, एक केस हो सकता है बिल्कुल कि तीनों ए एक साथ हो, तीनों ए एक साथ हो। बी से तो मुझे मतलब ही नहीं है ना, क्योंकि तीनों ए एक साथ हो तो पक्की बात है बी कहाँ चला गया, बिलो। क्योंकि जब बी मैंने डिफाइन नहीं किया था, बाकी सब में भी तो बी थे ना, जैसे इसमें भी तो बी था ही, वो हाइड्रोजन था, उससे क्या मतलब था हमको, कोई मतलब ही नहीं था। तो ये स्मार्ट मूव लेना होता है एग्जाम में कि आप बी को देख के कहीं कंफ्यूज तो नहीं हो गए, अरे इथाइल आ गया, क्या हो गया भाई, है ना, कुछ नहीं हुआ, है ना, ठीक है। तो ये हो गया एक तो केस। तो तीनों ए एक बार क्या हो गए, तीनों ए एक बार क्या कहते हैं, अब अब हो गए, ठीक है। अब क्या हुआ है, <clears throat> अब आप एक काम कर सकते हो कि एक ए को बिलो कर सकते हो, ठीक है। तो एक ए को बिलो कर सकते हो, ध्यान से देखना, इसको अबव रहने दो, इसको बिलो कर दो, एक ए बिलो हो गया, ठीक है। फिर आप ऐसे भी कर सकते थे, इस ए को बिलो कर देते, बोलो भाई क्लियर है, एक ही वाला केस हो जाता। तो यहाँ पर तीन केस तो ये वाले बन गए, ठीक है। ये सारे के सारे यूनिक है, बिल्कुल यूनिक है। अच्छा, इसकी मिरर इमेज क्या हो जाती कि आप पूरे मॉलिक्यूल को पलट देते, है ना, कि आप पूरे मॉलिक्यूल को पलट देते। अच्छा, तो वो तो हमें बनानी नहीं है। अच्छा, एक बार में इस वाले ए को भी तो पीछे ले जा सकता था, तो ये ए पीछे चला जाता और बी अबव हो जाता और ये दोनों एज इट इज रहते। देख लो, क्या इसमें कोई भी आइसोमर रिपीट तो नहीं हो रहा? ध्यान से देख लीजिए आराम से। अभी मैं केवल एक बार ए को पीछे लेके गया हूं, मैं एक बार ए को पीछे लेके गया हूं, एक ए को, है ना। तो एक ए को मैं पीछे लेके गया तो मेरे पास तीन केस बन गए, ठीक है। चलिए अब मैं दो ए को पीछे लेके जाता हूं, तो अगर दो ए पीछे जाएंगे तो देखिए क्या होगा। एक पॉसिबिलिटी है ये दोनों ए पीछे चले जाएं, एक पॉसिबिलिटी है ये दोनों ए पीछे चले जाएं, बोलो भाई, ये दोनों ए पीछे चले जाएं। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें, बड़े ध्यान से समझिएगा यहां पर क्या हो रहा है। जैसे ही आप इन दोनों ए को पीछे लेके गए, क्या आपको ऐसा नहीं लग रहा आपको इसकी मिरर इमेज बन गई? देखो यहां पर आदमी क्या बोल रहा होगा जब इससे पूछा जा रहा होगा कि दो ए और एक बी मेरी तरफ आ रहे हैं। ध्यान से सुनो, दो ए और एक बी मेरी तरफ आ रहे हैं और बी वाले कार्बन से जो ए लगा है वो मेरे से दूर जा रहा है, सही है। और यहां पर भी देखो क्या बोल रहा है, दो ए मेरी तरफ आ रहे हैं, है ना, और बी भी मेरी तरफ आ रहा है, और जो ए बी वाले कार्बन से लगा वो मेरे से दूर जा रहा है, अगर मैं उसको पीछे ले जाऊं तो ये दोनों क्या हो गए, सेम, ये दोनों क्या हो गए, सेम, तो इसको काउंट नहीं किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, और कौन से दो ए अलग हो सकते हैं? देखिए ये वाले ए बिलो जा सकते हैं और ये ए अबव रह सकता है, बोलो भाई। तो ध्यान से देखिए ये दोनों रिपीट हो गए, आराम से देख लो, ये दोनों रिपीट हो गए, बस चेंज हो गया। यहाँ पर ये दोनों ए अबव थे, अब की बार ये दोनों ए बिलो चलेगा, ये अबव आ गए, बात एक ही है। बोलो भाई सही है ना, ठीक है। अच्छा फिर आप क्या कर सकते थे, आप इन दोनों में कर सकते थे कि ये दोनों बिलो चले जाते और ये दोनों अबव आ जाते, ये दोनों अबव आ जाते। तो अगर आप देखें तो ये वाला केस सेम ये वाला हो गया, सही है। मैं आपको बना बना के दिखा रहा हूं ताकि आप कंफ्यूज ना हो जाए, सोचना तो आपको खुद ही पड़ेगा बेटा, है ना। तो ये वाला केस और वाला केस क्या हो गया, सेम हो गया। यानी कि जब हमने दो को ब्लो किया तो हमें कुछ भी फायदा नहीं मिला, हमें कुछ भी फायदा नहीं मिला। क्लियर है ना ये वाली बात? बोलो भाई, ये वाली बात क्लियर होनी चाहिए, ये क्लियर होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कितने आइसोमर बने, चार ही आइसोमर बने। हो सकता है कोई किसी को नया याद आ जाए, मैं भी भूल सकता हूँ, ठीक है ना। मैंने रैंडम क्वेश्चन आप ही के सामने बनाया है, ठीक है ना, इसलिए मैं सारे बना के भी दिखा रहा हूँ, खुद भी चेक कर रहा हूँ, ठीक है ना। आपको भी ऐसे ही करना है। चलिए एक दो पॉसिबिलिटी और देख लेते हैं जरा, आप भी सोचिए मैं भी सोचता हूँ। बिल्कुल अगर आपको नया मिले आप बिल्कुल कमेंट में बताइएगा या फिर फोटो खींच के भेजिएगा। अगर मैं तीनों ब्लो कर देता तो कुछ फ़ायदा नहीं होता, है ना। मेरे ख्याल से सारे हो चुके हैं, है ना, कोई भी पॉसिबिलिटी बचती नहीं है, तो चार ही आइसोमर होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला बताइए, अगला केस करते हैं। अगले केस में आपको एक और मैं क्वेश्चन दे रहा हूं, एक सेकंड है ना, कॉल आ गया है। चलिए तो इसमें अब आपको निकालना है, <clears throat> चलिए इसमें बताना है कितने GEOMETRICAL आइसोमर होंगे। इसमें आपको बताना है कितने GEOMETRICAL आइसोमर होंगे, ठीक है। तो अब यहां पर देखिए, यहां पर तो दोनों ग्रुप सेम लगे हुए हैं और यहां पर एक ग्रुप मिथाइल है और दूसरा ग्रुप एच है, तो यहां पर तो जी आई शो ही नहीं होगी, तो इसमें जीरो GEOMETRICAL आइसोमर, इसमें क्या होंगे, जीरो GEOMETRICAL ISOMER. क्लियर है, क्योंकि ये कंपाउंड GEOMETRICAL ISOMERISM शो ही नहीं कर रहा। ठीक, एक और देखिए, चलिए इसमें बताइए, इसमें क्या होगा? तो इसमें यहाँ तो जी आई शो ही नहीं होगी, केवल जी आई इधर होगी। तो एक बार दोनों सेम साइड, एक बार दोनों ऑपोजिट साइड, एक बार दोनों सेम साइड और एक बार दोनों ऑपोजिट साइड, बस दो ही आइसोमर बने। तो ये तो सिंपल सिंपल केस थे। अब ये बड़े आपको सिंपल लग रहे होंगे ना कि पता नहीं क्या ही चीज़ है, है ना। चलिए एक और करते हैं टाइप, वैरायटी दिखा रहा हूं मैं आपको, वैरायटी कई सारी हो सकती है, है ना। देखिए चलिए इसको करिए। अब यहां पर देखिए, बड़े ध्यान से समझिएगा, यहां पर मैंने इस वाले ग्रुप की यानी कि मिथाइल ग्रुप की देखिए ज्योमेट्री फिक्स करके दी है आपको। यहां पर मैंने इसकी ज्योमेट्री फिक्स करके दी है कि ये अबव the plane है, तो इसमें आप कोई भी टच पुच नहीं कर सकते, है ना। इसको आप अबव ही रखेंगे और बाकी कोई भी बिलो होगा। इसको आप अबव ही रखेंगे और बाकी बिलो या अबव जो भी रखना चाहें वो रख सकते हैं, ठीक है। तो इसको करिए सॉल्व, वीडियो को पॉज करके। तो देखिए पहली पॉसिबिलिटी क्या बन सकती है कि भाई इसको तो अबव ही रखना है, ठीक है, तो ये दोनों भी अबव हो जाए। तो मैं ए बी सी बोल दे रहा हूँ, तो ए को तो हमें फिक्स कर दिया, अबव ही रखना है, और बी और सी मैंने दोनों अबव कर दिए, ठीक है। अब ए को तो अबव ही रखना है, ठीक है, एक बार मैंने बी को बिलो कर दिया। अब ए को तो अबव ही रखना है, मैंने एक बार सी को बिलो कर दिया, और ए को तो अबव ही रखना है, अब की बार मैंने बी और सी को बिलो कर दिया। तो कितने केस बने? चार केस बन गए। कितने केस बने? चार केस बन गए। सही है ना, सिंपल है। चलिए एक और, चलिए इसको करिए, कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनेंगे आपको ये बताना है। तो अब यहां पर देखो, ध्यान से देखना, केस क्या है, केस ये है ए, ए और बी, ठीक है ना। यहां पर बड़ा अच्छा केस है, तो ये केस है, ठीक है ना। तो इसी के मुझे आइसोमर बनाने हैं। चलिए देखते हैं कितने बनेंगे। घबराना नहीं है, वीडियो को पॉज करना है। तो एक बार तो केस हो सकता है ये तो ए फिक्स ही है, है ना, तो आप क्या कहते हैं इस ए को ऐसे कर लो और इसको भी अब कर लो, ठीक है। फिर आप कर सकते हो कि ये तो फिक्स ही है, इसको बिलो कर लो और इसको अब भी रहने दो। बोलो भाई, ठीक है। अब ध्यान से देखना, ध्यान से समझिएगा। अब एक केस आप क्या ले सकते थे कि इसको अब अब ले लो, ये अब अब रहने दो और इसको आप बिलो कर दो, इसको आप बिलो कर दो, ठीक है ना, ठीक। और क्या केस ले सकते थे आप? आप एक केस ये भी ले सकते थे कि एक ए तो अब अब फिक्स ही है, आप दोनों को बिलो ले लीजिए, आप दोनों को बिलो ले लीजिए। बोलो भाई, सही है ना? कोई गड़बड़ तो नहीं हुई, एक बार चेक कर लो, ठीक है। लेकिन अब ध्यान से देखना, अगर आप ध्यान से देखो तो क्या ये तीनों, ये दोनों सेम नहीं बन रहे? बहुत इंपॉर्टेंट केस है, क्या ये दोनों सेम नहीं बन रहे? ध्यान से देखिए। पूछना वाले, पूछने वाले से आप पूछोगे तो वो क्या कहेगा कि भैया एक ए मेरी तरफ आ रहा है और एक ए और एक बी मेरे से दूर जा रहे हैं। यही तो बोलेगा वो कि भैया एक ए मेरी तरफ आ रहा है और एक ए और एक बी मेरे से दूर जा रहे हैं। अच्छा, नंबरिंग इसकी किस तरीके से होगी? नंबरिंग आप ये है bromo one two three four five six, है ना, या ऊपर से कर लेते बात एक ही होती, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोलेगा वो, ध्यान से देखना, यहाँ पर, यहाँ पर बोलेगा वो कि वन मेरी तरफ आ रहा है क्योंकि बी तो वन है ना, और तीन और पांच आगे पीछे है, वन मेरी तरफ और तीन और पांच आगे पीछे, सही है ना। या ऐसे बोल लो कि वन और थ्री, वन और थ्री सात सात और पांच दूर, और यहां पर भी देखो वन और थ्री सात सात और पांच दूर, तो ये दोनों क्या है, सेम है बेटा। तो यहां पर कितने आइसोमर बने, तीन आइसोमर। यहां पर कितने आइसोमर बने, तीन आइसोमर। क्लियर है? चलिए अंतिम प्रश्न करेंगे अब। खूब सारे ज्योमेट्रिकल आइसोमर हम लोगों ने काउंट करे, तो इसी तरीके से क्वेश्चन आते हैं बेटा। चलिए, तो ये वाला आप खुद अटेम्प्ट करिएगा, ये आपका होमवर्क है। और एक और देता हूं मैं आपको, ये वाला अटेम्प्ट करिएगा खुद से। ज्योमेट्रिकल आइसोमर बताने, कुछ नहीं करना है ना, ये मैं कराता हूं। चलिए वीडियो को पॉज करिए, सॉल्व करने की कोशिश करिए, फिर इसको मैं कराता हूं। चलिए पहला केस हो सकता है कि आपने तीनों कहां ले लिए, अबव। दूसरा केस क्या होगा, एक अबव दो बिलो, एक अबव दो बिलो, ठीक है। अच्छा, अभी आपने क्या किया, ब्रोमीन और आयोडीन को बिलो लिया। आप ये भी तो कर सकते थे कि आयोडीन आयोडीन को बिलो ले लेते और ब्रोमीन को अबव रखते, है ना। अब किसी के दिमाग में हो सकता है ये भी आ रहा हो कि सर मैं ऐसे भी तो ले सकता था, तो बेटा वो सेम हो जाता, वो सेम हो जाता, क्योंकि नंबरिंग तो आप यहीं से शुरू करोगे ना। आ, वन टू थ्री या ऐसा कर लो वन टू थ्री, बात एक ही है, है ना। तो आप बोलते वन मेरी तरफ, टू थ्री मेरे से दूर, वन मेरी तरफ, टू थ्री मेरे से दूर, दोनों बातें सेम। तो कितने आइसोमर बने? तीन आइसोमर बन गए। कितने आइसोमर बने? तीन आइसोमर बन गए, ठीक है। तो बाकी के आप लोग करिएगा खुद से, सिंपल सिंपल से है, ऐसा कुछ नहीं है मॉलिक्यूल में। तो ये हमारा केस हो गया कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर होंगे उसका। अब बस इसमें एक टॉपिक बचता है, एलीन्स और बाइफिनाइल्स, बहुत छोटू सा टॉपिक है, उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में निपटा देंगे। और इस तरीके से हमारा ये वाला पोर्शन हो जाएगा खत्म, यानी कि GEOMETRICAL ISOMERISM हमारी लगभग लगभग पूरी खत्म हो जाएगी, ठीक है ना। एक और लिख लो, चलो दो तीन और लिख लो, ये करके लाना। अभी तीन मिथाइल वाला मैंने आपको करवाया था, सेम उसी तरीके से ये भी आपको करना है। चलिए ये वाला मैं कराता हूँ, वीडियो को पॉज करिए, करिए, बताइए कितने आइसोमर होंगे, कितने आइसोमर होंगे आपको ये बताना है। तो बेटा ध्यान से देखना, डबल बॉन्ड तो रिंग में जीआई शो करता नहीं है, ठीक है, और ये कार्बन पर सी एच थ्री और एच है, पर कोई भी दूसरा कार्बन नहीं है जिस पर दो अलग अलग ग्रुप लगे, क्योंकि यहाँ पर एच नहीं है। ध्यान से देखना, यहाँ पर एच नहीं है बेटा, कार्बन की वैलेंसी पांच है, तो रिंग में कहीं पर भी जीआई शो नहीं होगी, केवल यहीं पर होगी। तो ये सिस हो सकता है या ट्रांस, दो ही आइसोमर हो गए। ये सिस हो सकता है या ट्रांस, दो ही आइसोमर हो गए। क्लियर है? चलिए अगला देखिए, इसके भी बनाइएगा, C L, C L, C L और सी एल, चार बनेंगे इसके, है ना, करिएगा ट्राई। अगला देखिए, ये बनाइएगा, C L, C L, B R और बी आर, ठीक है, इसके पांच बनेंगे, ठीक है, इसको भी ट्राई करिएगा। एक और करिए, चलिए ये वाला अभी करिए। हम्म, इसमें आपको बताना है will it show G I और नॉट, ठीक है ना। तो इसको हम रखते हैं टू बी कंटिन्यू, कल हम इसको सीखेंगे कि ये कैसे होता है, ठीक है ना। यहाँ पर एक बढ़िया चीज़ है, एलियन और बाइफिनाइल का कंसेप्ट लगता है, तो उसको हम नेक्स्ट क्लास में सीखेंगे, है ना। तो इसको आप टू बी कंटिन्यू में रखिए, ठीक है। और नेक्स्ट क्लास में C two F C L B R I, हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसमें आपको टोटल आइसोमर बताने हैं। टोटल आइसोमर समझते हैं? हाँ, स्ट्रक्चरल, स्टीरियो, सब टोटल आइसोमर, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, ठीक है ना। इसमें आपको सोचना नहीं है, मतलब सोच सकते हो, सोचना चाहो, पर ये तो आपको मस्ट सोच, ठीक है ना, इसको जरूर सोचिएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, tata, see you, bye bye.